अगर हम लोग राजस्थान की राजनीति की बात करें और राजस्थान के राजनेताओं की बात करें, उसमें अगर हम लोग वसुंधरा राजे के बारे में बात ना करें, ये मुझे लगता है कि संभव ही नहीं है। आप लोग जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की कद्दावर नेता हैं वसुंधरा राजे और ये राजस्थान की मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। तो आज हम लोग vasundhara raje scindia के बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे। इनका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या है, इनकी शिक्षा क्या है, इनका राजनीतिक जो सफर रहा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। इनकी अपनी जो पर्सनल लाइफ है, निजी जिंदगी है, वो भी काफ़ी विवादों में रही है। और आप देखिए इनके पति हैं, स्क्रीन पर आप लोग देख रहे होंगे। एक बार आप लोग राजस्थान को पहले देख लीजिए और आप देखेंगे कि राजस्थान की राजधानी आपको जयपुर देखने को मिलेगी और आप देखेंगे कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। और राज्यों में देखें तो गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा, पंजाब से लगती है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान। कितना है क्षेत्रफल इसका? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। विधानसभा में दो सौ सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी दस सीटें हैं, लोकसभा में पच्चीस सीटें आपको देखने को मिलेंगी। कहाँ? राजस्थान में। तो आप देखिए इनका वास्तविक नाम क्या है? vasundhara raje scindia इनका वास्तविक नाम है। ये हिंदू हैं, मराठा क्षत्रिय हैं। क्योंकि आप देखिए हमारे देश में जब भी किसी व्यक्ति के बारे में बात की जाती है उसकी जाति और धर्म पहले देखा जाता है। इनका जन्म आठ मार्च उन्नीस सौ तिरपन को होता है और इनका जन्म मुंबई महाराष्ट्र में हुआ था। और इनके पिता की बात करें तो स्वर्गीय जीवाजी राव सिंधिया ग्वालियर राज्य के पूर्व महाराजा इनके यहाँ हुआ था। और इनकी माता का नाम स्वर्गीय विजयराजे विजया राजे सिंधिया पूर्व भारतीय राजनीतिज्ञ थी, इनके घर में हुआ था। इनके भाई का नाम स्वर्गीय माधवराव सिंधिया और पूर्व पॉलिटिशियन रहे, भारतीय राजनीतिज्ञ रहे। इनकी बहन का नाम एक स्वर्गीय पद्मा रा, राजे, उषा राजे, स्वर्गीय पद्म पद्मावती राजे, यशोधरा राजे सिंधिया जो भारतीय राजनीतिज्ञ हैं, ये इनकी बहनें हैं। इनके पति की बात करें तो हेमंत सिंह इनके पति का नाम। और सर उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में जब वसुंधरा राजे बीस साल की थी तब उन्होंने धौलपुर राजघराने के हेमंत सिंह से शादी की थी। हेमंत सिंह की शादी उनकी माताजी ने पहले ही दूसरे किसी दूसरे राजघराने में तय कर रखी थी और इसलिए ना ही इस शादी से हेमंत सिंह की माताजी खुश थी और वसुंधरा राजे के परिवार को भी इस शादी से नाराजगी थी। और यही कारण था कि वसुंधरा राजे और हेमंत सिंह की शादी साल भर भी नहीं टिक पाई और दोनों में झगड़े होने लगे थे।
और आप देखते हैं कि वसुंधरा राजे और हेमंत सिंह की यह लड़ाई तलाक तक पहुंच गई थी और जिस वक्त वसुंधरा राजे और हेमंत सिंह का तलाक हुआ उस वक्त दुष्यंत सिंह वसुंधरा राजे की कोख में थे और इस तलाक के बाद वसुंधरा राजे वापस ग्वालियर चली गई थी। और इनके पुत्र की बात करें तो दुष्यंत सिंह भारतीय राजनीतिक, इनके जो राजनीति करते हैं इनके बेटे हैं। अगर हम लोग वसुंधरा राजे की सिंधिया की शिक्षा की बात करें तो रेस्टेंशन कॉन्वेंट कोडे कोडाई कनाल तमिलनाडु से इन्होंने शिक्षा ली और विश्वविद्यालय Sophia college for women Mumbai Maharashtra से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। अर्थशास्त्र और राजनीति विज्ञान में स्नातक किए हुए हैं और पॉलिटिशियन है, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो उन्नीस सौ अस्सी में इस पार्टी की स्थापना हुई थी और आप लोगों को मालूम होगा, क्या मालूम होगा कि उन्नीस सौ अस्सी में इसकी स्थापना हुई थी। अटल बिहारी वाजपेयी इसके पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, ये भी याद रखिएगा। और इनके राजनीतिक सफर की बात करें तो आप देखिए उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में राजनीति में प्रवेश किया और जिसके चलते उन्हें भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया। उन्नीस सौ पचासी में वसुंधरा राजे को राजस्थान भाजपा युवा मोर्चा के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया और उसी वर्ष उन्हें धौलपुर निर्वाचन क्षेत्र से विधायक के रूप में चुना गया। और देखिए अगर आपको विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। और विधायकों को चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र पच्चीस कितनी अठारह साल हो चुकी है तो आप लोग वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, वोट डालने जाते होंगे। और देखिए लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सब के चुनाव करवाता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग अपने पास जरूर रखा करिएगा। एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। कब? पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सोन सुकुमार सेन इसके क्या थे? मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे पहले। फिर आप देखिए उन्नीस सौ नवासी में के लोकसभा चुनाव में उन्हें वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे तक एक सांसद के रूप में चुना गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे के आम चुनाव में उन्हें झालावाड़ विधानसभा क्षेत्र से पुनः एक सांसद के रूप में चुना गया विधायक के। फिर उन्नीस सौ अंठानवे में लोकसभा चुनाव में पार्टी से चुने जाने के बाद राजे को विदेश मामलों के राज्य मंत्री के रूप में भी चुन लिया गया। उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अंठानवे के बीच वह झालावाड़ विधानसभा क्षेत्र से ए सांसदीय क्षेत्र से आप देखिए सांसद रही। उन्नीस सौ सतासी में उन्हें राजस्थान राज्य की भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। फिर आप देखते हैं कि उन्नीस सौ अंठानवे में राजे पुनः एक पुनः एक ही निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित हुई और उन्नीस सौ निन्यानवे तक सांसद रही, जिसके चलते उन्होंने केंद्रीय राज्य मंत्री और विदेश मंत्री के रूप में भी काम किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में राजे पुनः एक बार फिर सांसद के रूप में चुनी गई।
और पांच वर्षों तक इन्होंने कार्य किया इसमें। फिर आप देखते हैं दो हज़ार तीन में भाजपा ने उन्हें राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया। इस पद पर वो दो हज़ार आठ तक गई। फिर दो हज़ार तेरह में वह पुनः राजस्थान की मुख्यमंत्री बनी और आप देखिए दो हज़ार अठारह तक इस पर रही। और दो हज़ार अठारह में पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा झा झालरापाटन से अपने प्रतिद्वंदी मान सिंह मानवेंद्र सिंह को इन्होंने हराया था। और आप देखते हैं कि अभी विधायक हैं। क्या है? विधायक हैं। आगे की क्या राजनीति इनकी रहती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके लिए रहता है कि आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा और आजकल आपके पास स्मार्टफोन है तो आसानी से आप लोग जानकारी रखते रहते हैं। विवाद भी जुड़े हुए हैं। अब आप देखिए आप लोग इस तरह के किसी पद पर रहेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि विवाद भी जुड़ेंगे, लोग आपको पसंद भी करेंगे, नापसंद भी करेंगे। तो दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में वसुंधरा और बीजेपी के वरिष्ठ नेता जसवंत सिंह के बीच काफी कहासुनी हुई थी और इसमें जसवंत सिंह बाड़मेर के लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन वसुंधरा ने उनकी जगह कांग्रेस से आए कर्नल सोनाराम को टिकट दिलवा दी थी, जिसके परिणामस्वरूप जसवंत सिंह ने बीजेपी पार्टी छोड़ने का फैसला किया था। vasundhara raje ललित मोदी की मदद करने के आरोप में भी घिरी रही हैं। वसुंधरा का ललित मोदी की वीजा संबंधी आवेदन पर हस्ताक्षर करना और उनके बेटे दुष्यंत सिंह द्वारा ललित मोदी के साथ फर्जी कंपनी के साथ मिलकर करोड़ों रुपए का गबन करना भी विवादों में रहा। अगस्त दो हज़ार ग्यारह में वसुंधरा ने ललित मोदी के वीजा संबंधी दस्तावेजों पर सहमति जताई थी और ब्रिटिश अधिकारियों के सामने एक शर्त भी रखी थी, इस बारे में भारत में किसी को कुछ पता नहीं चलना चाहिए। और सूत्रों के मुताबिक जब इस इन दस्तावेजों को खुलासा किया गया तो वसुंधरा की मुश्किलें बढ़ती चली गई और कांग्रेस द्वारा लगातार उनके इस्तीफे की मांग की जाने लगी। हालांकि पार्टी द्वारा उन्हें क्लीन चिट दे दी गई थी। राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे एक बार फिर ललित मोदी के साथ विवादों में रही थी। उस समय उन पर आरोप लगा था कि चंबल की बीहड़ में बना धौलपुर का महल सरकारी संपत्ति है और जिसे वसुंधरा और ललित मोदी ने मिलकर एक निजी लग्जरी होटल में बदल दिया, जिसे धौलपुर में राजनिवास पैलेस के रूप में जाना जाता है। वसुंधरा द्वारा ललित के साथ राजस्थान की एक फर्जी कंपनी के साथ मिलकर धौलपुर पैलेस का अवैध कब्जा किया गया है, जिसके चलते उनके पति हेमंत सिंह ने एक अदालत के समक्ष स्वीकार किया कि यह पैलेस राजस्थान सरकार की संपत्ति है और जिसमें ललित मोदी की फर्जी कंपनी नियंत हेरिटेज होटल्स ने इस संपत्ति को एक होटल में बदल दिया, जिसमें सौ करोड़ भारतीय रुपये भारतीय रुपयों का निवेश किया गया था। दो हज़ार तेरह में एक और विवाद अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर खरीद घोटाले में vasundhara raje संलिप्त पाई गई थी, जिसके चलते उन्हें कड़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था। vasundhara raje ने अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार सोलह को डायरेक्टर ऑफ सिविल एविएशन का एक टेंडर जारी किया और जिसमें उन्होंने एक mid size mid size aircraft की मांग की थी, जिसकी फ्लाइंग रेंज की सीमा दी गई थी और जो सीधे यूरोप तक उड़ने उड़ान भर सके। आमतौर पर ऐसे विमान का इस्तेमाल प्रधानमंत्री भारत यात्रा के दौरान करते हैं। अपनी इस मांग के कारण वह विवादों में रही थी। और आप देखिए वसुंधरा राजे, उषा राजे सिंधिया, यशोधरा राजे सिंधिया और ज्योतिरादित्य ज्योतिरादित्य सिंधिया के बीच संपत्ति विवाद भी कोर्ट में लंबित है। अब तो पहले आप देखते हैं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस के लीडर हुआ करते थे, अब तो बीजेपी में जा चुके हैं। फिल्म पद्मावत को राजस्थान में प्रतिबंधित करने के लिए भी वह विवादों में रही थी और आप देखते हैं कि इस पर काफी विवाद भी हुआ था फिल्म पद्मावत पर। तो एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं ये किसकी है, वसुंधरा राजे सिंधिया की। और किसी के बारे में आपको जानने की दिलचस्पी है तो आप उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।